हेलो जी, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब। और मैं गई थी घर पे, मम्मी ने कहा वो पेठा तोड़ के लेके आओ, उसकी सब्ज़ी बनाएंगे। <laughs> बहुत दिन हो गए वो पेठा रखा हुआ है, तो आज वो पेठा तोड़ लेते हैं और दिखा देते हैं आपको कि कितना बड़ा है। और मैं कैमरे में ना देख के मैं इधर देख रही हूँ। और फ़ोन है आज शर्मा जी का, मेरा वाला चार्ज भी लगा दिया मैंने। लाइट आ गई, लाइट नहीं आई थी, बहुत परेशान कर रखा था पूरी रात से। ये यो क्या को आएगा आज, देखो तो अपना शेरू भोग रहा है, कोई दूसरे डॉगी आ गो देखो। और चलिए मैं पेठा तोड़ लेती हूँ। वो पेठा तोड़ के और फिर उसको वहाँ ले जाके सब्ज़ी बनाते हैं। मैं भी यहाँ बनाऊँगी, वो वहाँ बनाएंगे, और मैं रेसिपी शूट करूँगी, आप लोगों के साथ शेयर करूँगी पेठे की सब्ज़ी अपने घर में तोड़कर हमने कैसे बनाई। <laughs> ठीक है राखी,
हम्म।
आज तोड़ा कहाँ से तोड़ना चाहिए। मंत्र पढ़, ओम गुरु ब्रह्मा के बोले अगली
ओम गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु।
नहीं नहीं गणेश जी को बोले ना।
यो ये गणेश जी का
वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
सर्वदा और लागो भगवान के बड़ा बड़ा
भगवान और लागो के। अरे राम, वो कैंची पड़ी है ठीक, वो कैंची पड़ी देख टंकी। ये कैंची में भिंडी तोड़न खातर ले आई।
भिंडी भी लाई आई।
ये देख मैं कली घनी तोड़ रही है, लाग रही बोली।
रुक जाओ दिखा।
ये ले।
अरे वाह वाह वाह।
<laughs> देखो
<laughs>
ओए ओए, ये देख क्या ना बढ़ने लग रहा है। हट रुक जा, देख भीतर बढ़ रहा है, भाग जा,
अब बड़ा को देखिए।
रुक जा तू, रुक जा। देख इन भगा रहा, एक लाग भी रही है।
वो वो बड़ी कर गयो।
ले तो पेठो दिखा,
खा लियो काचा नहीं।
खा ले, माँ करने चलांगे, माँ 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 करने चलांगे
भिंडी दिखाऊं
हैं।
भिंडी।
भिंडी भिंडी में दिखा दी, बड़ी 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 लाग रही।
हाँ। अरे वाह
यहाँ की दिखा, ये अठीन देख, ये देख, ये लाग रही बड़ी।
के कर दियो
आज शुरुआत कर दी पेठे तोड़ना।
तो रोजीना लागे है, रोजीना तोड़ोगा।
मैं अठे रख ली इन्हें, ते जाओ मारते एक एक हफ्ता को बड़े
अच्छा बेल तो माची गाय का पालन पोषण तो माची करी।
माजिन दे दूंगी ना बैठे हूँ।
हाँ तो आड़े से सीधा चालू करा। हाँ दे
तन लाग गई है मैं इतना पेठा करूंगी कि ये बनाएगो कहना शेयर मैं
रात में कर लेगा, सुबह कर लेगा।
रोजीना मैं सब्जी बनाऊंगा, एक एक सब्जी कौन बनाऊंगा, वही सब्जी ते खाओ।
क्या कौन बनाओ।
मैं खाई तो आठ घंटे तक सब्जी एक सब्जी बनाए बहुत नहीं, पाँच किलो को तो है भाई।
अच्छा पाँच किलो में एक किलो में एक किलो माजी, एक किलो अढ़ाई, दो किलो से
देख शॉर्टकट वहाँ जाऊंगी, ठीक है
मैं भी चल जाऊंगी। तो बाकी मन जानो को नहीं आवे।
आजा।
मैं भी आ गई।
ये शिवानी उठ गया।
शिकार ना दे दिखानी जाती थी।
गुड मॉर्निंग शिवानी, शिवानी पेठा पकड़ पकड़। अरे राम, मिट्टी लग जाएगी।
हाँ हाँ
अरे टंकी में धोवांगा। चलो
मम्मी चाची जी देले पेठो कौन दिया हने।
नहीं एक बार धो लिया बर्तन ना करे। वो कभी पान खड़े थी साथ माटी लाग रही है मेरी,
क्या गोल मटोल हो
काटा चुभ गया इनकी बेल
राखी की जाए,
आपकी माँ का गोल मटोल जन्म लियो।
राखी की जाए गोल मटोल है भाई।
राखी की जे है ये
पर ये थोड़ा पीर हो राखी दो दे दियो है हमारे सब्जी थोड़ी सी आज खेतरी कौन जावे
अरे आयो
पेठे दे दें सब्जी बना ली।
पाँच किलो पेठो ना मैं पा,
समय नहीं समय को नहीं मेरा
क्या करूं
गाड़ी
सुन बना मम्मा ने पेठे गिफ्ट करूँ सुबह पहले।
कहे हाँ तो तो
पाँच किलो के लगभग
ए माँ जी यदि पाँच किलो एक किलो माने एक किलो माँ जी ने एक किलो ढाई में दो किलो थे।
मैं दो किलो करांगा के पाव सब्जी बनाऊँ।
दो दो आदमी
उमा से भी एक जना की तो बची रहे है।
कोई बात है मैं खा लूंगी,
तो, तो खाए बना।
मैं खा लूंगी माँ।
हाथ माटी का माटी का काटाएंगे
देखो दिखानी भाई पेठो की शौक है खट्टा तो करना यो बाट ही हो रहे तो वाह वाह कर तो को है
तो तने के लागो कटे कोई कोने। हम्म
ना मन तो लाग रहे कोन्या, अब तो लाग रहे ही कोन्या क्यों कट्टा ही कर रहे हमारे। वाह वाह अरे वाह
दम हाथ कौन है
बीज को नहीं वो भी एक ही एकदम कच्चो है,
तो अवार्ड बड़ा नहीं तो बड़े खेत नहीं जाना मैं बीज पड़ जाएंगे।
वे ज्यादा बड़ा काटी बीज को नहीं एक ही भाई दे
वाह वाह एक
तो तुम अच्छे बाल भी किया गया इसके अंदर। वाह, किसी ने देखा भी नहीं शिवांश इधर तैयार। अरे बालवीर, छोटा बालवीर आ गया, देखो देखो इधर
गेले चार हिस्सा कर दिया यहीं का।
वाह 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 पर बहुत छोटा है पर लो।
छोटा बालवीर आ गया इसमें।
कोई बात ना, हमारी शायद छोटा ले ले।
अच्छा मैं भी दो ही आदमी कोई बात नहीं, सही बात।
हाँ ये देख बीज को नहीं बिल्कुल तो बनते तो यो फेंकोगा बीच बीच को।
अरे छोटा बालवीर आ गया, देखो देखो।
ए माँ दे बीज को ने की
एकदम कच्चो है। एक चीज़ और है मम्मी, एक भी बीज को नहीं, या जो है ना या ऊपर वाली चमड़ी, ये एकदम का, मतलब वैसी को नहीं, कल्डी हुआ करे वैसी को नहीं। तो जी यहाँ पर जो पेठा था ना उसको तो कट करके रख दिया, सब लोग अपना अपना बना लेंगे और मैं भी मेरा जो है वो बनाने वाली हूँ। तो अभी ये व्लॉग जो है ये दो दिन का है, मतलब आधा दिन एक आधा दिन एक। तो जिस दिन सब ये पेठा कट किया था उस दिन नहीं बनाया मैंने, नेक्स्ट डे स्टार्ट होती है अभी से। ये नेक्स्ट डे मॉर्निंग की है क्लिप जो अभी आगे प्ले होंगी। तो यहाँ पर मैं करौंदे तोड़ रही हूँ, नहाना धोना सारा काम ख़त्म हो चुका है। तो मैंने सोचा मैं पेठे की रेसिपी है वो भी आप लोगों के साथ में मेरी शेयर करूँगी। तो करौंदे जो है ये आप लोग अगर जानते हो तो ठीक है, नहीं हम लोगों के यहाँ पे तो इसको करौंदे बोलते हैं। और ये इसका पेड़ होता है जो कि हमारे घर में लगा हुआ है। और खटाई की जगह ये डालते हैं अमचूर ना डाल के, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खट्टे होते हैं। तो मैंने ये मुट्ठी भर तोड़ लिए हैं और इसमें से भी मैंने हाफ ही डाले थे, फिर भी बहुत ज़्यादा खट्टे हो गए थे ये। और जब खा मतलब खाना खा रहे थे ना उस टाइम तो मैंने ये सेपरेट किए थे, क्योंकि सब्जी में बहुत खट्टापन आ गया था। तो जो ये इसका खुद था जो था ना करुंदा, वो मैंने साइड में कर दिया था। इसने इतनी खटास छोड़ दी थी सब्जी में, इससे आधे ही डाले थे मैंने। आधे तो राखी और नैनी यहीं बैठ के नमक के साथ खा के चले गए थे। आप आगे देखोगे क्लिप में इन्होंने पता नहीं कैसे खाए यार, मुझे तो देख कर ही एकदम जाड़ के नीचे ना ऐसे हो जाता है जैसे पानी आ गया, बहुत सारा खट्टा खट्टा लगता है, देख कर मन ही नहीं करता खाने का। और इसका लीपना जो है ना, गोबर मिट्टी से लीपते हैं, वो बचा हुआ है।
दीदी नहा तो लिए क्या आप?
थोड़ा सा मौसम खुल जाएगा ना जब करूँगी ये लीपने वाला काम, क्योंकि ना ये फिर से गीला हो जाएगा फिर ख़राब हो जाएगा, ये सोच कर किया ही नहीं जा रहा है। और यहाँ मैं आ गई हूँ सब्जी बनाने, आँच जलाने का काम शुरू करते हैं।
पीला तो मम्मी के पास भी है।
राखी है वो भी मेरे पास बैठी हुई है। बस बच्चे जो हैं उनका जहाँ रहते हैं वहीं पहुँच जाते हैं, उनका मन नहीं लगता, आपस में सारे बैठ करके बातें करते रहते हैं और काम हो जाता है।
हम्म।
और यहाँ पर मैंने सरसों का तेल डाल दिया है और पेठा जो है वो कट तो कर लिया था, लेकिन काटने के बाद में देखा बहुत ज़्यादा था तो मैंने हाफ ही बनाया। जैसे वो पीस जो कट किए थे ना आपने देखा पिछली क्लिप में, उनमें से एक पीस हम लोगों ने जो मतलब हम लोगों को जो मिला था ना उसमें भी बहुत ज़्यादा हो गया था, तो मैंने आधा ही बनाया था, आधा मैंने उठा के रख दिया था, क्योंकि फिर सब लोग बनाते हैं तो फिर अच्छा भी नहीं लगता। और मैंने उस दिन सबने बना लिया था तो आज के दिन हमारे इधर बन रहा था, तो फिर इतना ज़्यादा बनाने का मतलब भी नहीं था, क्योंकि उतना मन से कोई खाता नहीं है ना, डेली वो ही बनता है तो। और देखिए आप लोगों ने कहा था पीढ़े पे बैठ के काम किया करो, एक कमेंट आया था चौकड़ी मार के मत बैठा करो, तो मेरे को क्या है बैक पेन रहता है और बैक पेन के लिए जितना हो सकता है उतना स्ट्रेट बैठेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। तो मैं चौकड़ी मार के इसलिए बैठती हूँ, आलती पालती मार के, कि मेरी कमर स्ट्रेट रहे ताकि बैक पेन ना रहे। और बैक पेन हमेशा नहीं रहता, जैसे बारिश के मौसम में हो जाता है। और इधर के लिए मैंने ये मसाले फिल करके रख लिए हैं इन डिब्बों में, ये सारे मैंने वॉश कर लिए थे। वो वाली किचन जो है उसमें वो सामान एज it is है, ऐसे कैसे है, कभी मौसम ख़राब हो या तबीयत ख़राब हो तो हम वहाँ पे कर सकते हैं। और इन फ्यूचर मुझे नहीं पता क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन अभी के लिए ऐसे ही है। और यहाँ मैंने मेथी डाल दी है ऑयल गर्म होने के बाद में। अभी इसमें पेठा ऐड करेंगे और आप देखेंगे मैं आधा ही पेठा ऐड कर रही हूँ। आप ये मेथी जो डालते हैं ना, मेथी के साथ में जीरा डाल सकते हैं, लेकिन मैं खाली मेथी में ही पेठे का तड़का लगाती हूँ क्योंकि इससे ना बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। कहने का मतलब है कि पेठे की सब्जी का जो एक्चुअल जो फ्लेवर होता है ना, वो हमें तो इसी तरीके से लगता है। और हाँ, एक चीज़ और कह रही थी मैं, सबके अपने अपने तरीके होते हैं, सबकी अपने अपना अलग रहने का, काम करने का अलग स्टाइल होता है। मैं किसी को ये नहीं कहती यहाँ पे कि हाँ भाई ऐसे ही होता है या ऐसे ही करते हैं। मेरा कहने का मतलब है कि हम ऐसे करते हैं। अब इस चीज़ को प्लीज़ कोई नेगेटिव वे में ना ले। कोई इस मतलब कई कमेंट आते हैं कि ऐसे नहीं होता, ऐसे होता है कोई भी काम के लिए। जैसे मैंने अभी बताया मेथी में, ये मेथी से इसका रियल टेस्ट आता है, तो इस चीज़ में भी मतलब इस टाइप की चीज़ों में कई लोग अलग ही लेकर आते हैं। तो मैं उन लोगों से, उन मतलब कुछ लोगों से, कुछ लोग आते हैं उनसे मैं यही कहना चाहूँगी कि देखिए सबके यहाँ पे एक अलग तरीका होता है हर चीज़ का। मेरे परिवार का रहन सहन अलग है, आपका कुछ हो सकता है कि किसी का मेरे से मैच हो, मेरे जैसा हो, लेकिन मैं सबका नहीं कह रही कि सब लोगों के ही ऐसे होता है। तो इस टाइप की जो चीज़ें होती हैं, जैसे मैंने मेथी का बताया, तो सब भाई सबकी अलग अलग रेसिपीज होती हैं, तो इस चीज़ को ज़्यादा मतलब माइंड ना करें। तो यहाँ पर पेठा जो है उसको मैंने मेथी लगा के छोंक दिया था और उसमें अदर कोई भी चीज़ नहीं डाली, बस नमक, हल्दी और मिर्च डालने के बाद में अभी ये करौंदे ऐड करूँगी। और ये करौंदे ऐड करने के बाद में जब वो हाफ पक जाएगी ना, तब मैं उसमें गुड़ डाल दूँगी। कुछ लोग चीनी भी डालते हैं, लेकिन मैं गुड़ डालती हूँ। और ये काट करके रख लिए हैं, इनके बीज निकाल रही हूँ, बैठ के काटती जा रही हूँ, साथ साथ बीज निकालती जा रही हूँ। और मैंने देखो पीढ़ा लगाया था, वो पाटा मैंने लगाया था, लेकिन मेरे से नहीं बैठा रह जाता। मुझे यूँ लगता है कि मेरे पैरों में और मेरी कमर में दर्द होना शुरू हो गया। एक टाइम ऐसा था कि मैं बिना पीढ़े के, बिना पाटे के बैठ भी नहीं पाती थी, और अब मैं अगर पीढ़ा या पाटा यूज करती हूँ तो मुझे पेन होता है, इसलिए मैं इनके साथ नहीं बैठ पाती हूँ। और एक चीज़ और बताती हूँ, शिवांश हुआ था ना, उससे पहले मुझे बिना तकिए के नींद नहीं आती थी। मतलब ऐसा था कि तकिया लगाए बिना आराम ही नहीं मिलता था। और शिवांश हुआ, इसका सीजर ऑपरेशन हुआ था, तो मतलब सिजेरियन हुआ था, ये ऑपरेशन हुआ था, तो उस टाइम पर डॉक्टर ने मना किया था कि तकिया मत लगाना और हाथ भी नहीं लगाना गर्दन के नीचे। तो उस टाइम पे मैंने वो तकिया ऐसा छोड़ा कि अब मैं तकिया लगाने से मुझे दर्द होता है। तो ये होता है कि आदत पड़ जाती है अब हर इंसान को अपने अपने मतलब स्टाइल में रहने की, अपने तरीके से रहने की। तो मुझे पीढ़े पे इस पे बैठने की आदत नहीं है, तो प्लीज़ आगे से आप इस चीज़ का भी ध्यान रखना कि मैं मतलब मेरे कहने का मतलब है कि हर कोई कंफर्ट नहीं होता, जैसे जिस तरीके से बैठने में कंफर्ट होता है उसको उसी तरीके से बैठना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने आटा ले लिया है और उसमें नमक डाल दिया है और मैं इसमें अभी ये आटा लगाऊंगी। और राखी देखना करौंदे खा रही है, तो मैं उससे पूछ रही हूँ ना कि तेरे से कैसे खाए जाते हैं, तो उसका रिप्लाई सुनना आप कैसे बता रही है वो। अगर क्रेडिट ना दियो तो आप भी कर सका है।
थोड़ा नमक ले लियो,
मम्मी सुन लो तो बाद में बोलोगे बताया नहीं।
नमक ले लियो, एक के लियो, थोड़ा सा नमक लगायो, जार गई तो दियो।
हाँ हाँ हाँ।
<laughs>
तो जी अब खाना वाना बन चुका है। खाना वाना बनाने के बाद में और बैठ गए हैं अंदर। अब सारा नहाना धोना खाना सारा काम फिनिश हो चुका है। दोपहर का साढ़े बारह या एक बज रहा है और मैं आप लोगों के कमेंट्स आते हैं वो रीड कर रही हूँ, साथ साथ किसी का हार्ट या रिप्लाई देना होता है वो दे रही हूँ, साथ साथ मतलब देना होता है या कहने का मतलब है कि जिसको दिया जाता है उसको दे देती हूँ, बाकी रह भी जाते हैं बहुत सारे। और ऐसा था कुछ आज का दिन। तो चलिए फिर इस वीडियो का हम एंड भी करते हैं। हम मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में बहुत जल्दी, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching. और हाँ, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और सब्सक्राइब करके आप जाएंगे तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। आप अभी भी देख रहे हैं वीडियो लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो प्लीज़।